हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सभी लोग? उम्मीद है सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आप लोग काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे हैं कि CTET फॉर्म निकाल क्यों नहीं रहा है। आप लोगों को एक जानकारी देनी थी, छोटी सी है, लगातार बने रहिएगा। और जो लोग बाद में उल्टी सीधी कमेंट करते हैं वो लोग अभी जो है यहाँ से जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर कई सारे बच्चों का फ़ायदा भी हो सकता है। ये जानकारी जो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि सर CTET का फॉर्म कब निकलेंगे, कब तक आने की उम्मीद है, क्यों नहीं निकल रहा है, तो चलिए इसके बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं डिटेल में। जो लोग जुड़ चुके हैं एक बार वो लोग अंतिम तक वीडियो में जुड़े रहिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने साथियों के पास में जरूर शेयर करिएगा। आप लोगों को पता ही है, अगर आप लोग थोड़ा बहुत अपडेट रहते हैं, न्यूज़पेपर देखते हैं या फिर सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर जाकर के फॉर्म देखते रहते हैं, कौन से फॉर्म आ रहे हैं, कब वैकेंसी क्या आ रही है, तो आपको पता होगा कि आपकी एक संस्था है एसएससी, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, और आपकी एक संस्था है सीबीएसई जो आपका CTET के ऑनलाइन फॉर्म निकालता है। तो अभी हाल ही में हुआ ये है कि जो एसएससी है इसने अपने बीस हज़ार फॉर्म निकाल दिए हैं। किसके लिए निकाले हैं? ऑनलाइन एग्जाम करवाती जो एसएससी है उसके लिए उसने बीस हज़ार अपने फॉर्म निकाल दिए हैं। यहाँ पर जो बड़ी बात है वो ये है, बड़ी बात यह नहीं है कि एसएससी ने बीस हज़ार फॉर्म निकाले, बड़ी बात यह है कि जो एसएससी है, एसएससी का और जो आपका ये सीबीएसई होता है, सीबीएसई का, इन दोनों का एग्ज़ाम जो कंटेक्ट मतलब जो कंपनी करवाती है वो एक ही कंपनी करवाती है, वो है आपका एनटीए। एनटीए टेंडर लेता है, फिर एनटीए के द्वारा जब एनटीए टेंडर लेता है फिर एनटीए किससे एग्ज़ाम करवाता है, ये करवाता है आपका एग्ज़ाम टीसीएस से। किससे करवाता है? टीसीएस से करवाता है। अब आप लोग ये समझ लीजिए कि जब एसएससी ने बीस हज़ार फॉर्म निकाले हैं तो बीस हज़ार फॉर्म के सापेक्ष कितने ज़्यादा फॉर्म पड़ने वाले हैं, जो कि आपका एग्ज़ाम होगा ऑनलाइन। तो आप लोग ये चीज़ अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बीस हज़ार फॉर्म के सापेक्ष अब कितने लोग अप्लाई करेंगे, और जो अप्लाई कर भी लेंगे उसके बाद में एग्ज़ाम कब इसको करवाना है टीसीएस को, ये जो एग्ज़ाम करवाना है एसएससी का करवाना है कब, दिसंबर माह में करवाना है। कब करवाना है? दिसंबर माह में करवाना है। उसके बाद में आप लोगों का भी पता है कि जो आपका सीबीएसई है, सीबीएसई यानी कि जो CTET का एग्ज़ाम होना है आपका, ये भी कब होना है। इसके पहले जो इन्होंने इन्फॉर्मेशन दी थी आपको कि CTET को भी एग्ज़ाम कब करवाना है, करवाना है दिसंबर में। यानी CTET को भी अपना एग्ज़ाम दिसंबर माह में करवाना था, दिसंबर जनवरी मान लीजिए या फिर नवंबर दिसंबर मान लीजिए। लेकिन उससे पहले तक सीबीएसई अपना नोटिफिकेशन जारी करता है, उससे पहले ही एसएससी ने अपना नोटिफिकेशन जारी कर दिया ऑनलाइन एग्जाम के लिए और बीस हज़ार वैकेंसियाँ निकाल दी। अब यहाँ पे आपका जो पॉइंट फंस रहा है वो ये फंस रहा है कि जो आपका एग्ज़ाम करवाती है टीसीएस, उसके पास में अब कोई भी स्लॉट ऐसे खाली नहीं है जो कि आप एग्ज़ाम करवाया जा सके CTET का। अब इनके पास ऑप्शन ये बच गया है कि चलिए अगर इनके पास जगह नहीं भी है, मतलब खाली नहीं भी है, तो अब ये लोग अपने एक इन्होंने मीटिंग की, इन तीन टॉपिक के ऊपर ये लोग बात कर रहे हैं। क्या बात कर रहे हैं कि पूरा दिसंबर तो मान लीजिए सीबीएसई का एग्ज़ाम हो नहीं पाएगा। अगर टीसीएस की बात करें उसके पास में कोई जगह अब नहीं खाली है, मतलब कि ऑनलाइन एग्ज़ाम आपको पता है कि कहाँ पर होते हैं, जो पूरे शहर में कितने सेंटर होते हैं, दस होते हैं, पंद्रह होते हैं, बीस होते हैं, इससे ज़्यादा होते नहीं है। अगर ऑफलाइन एग्जाम होता है तो हर एक स्कूल में जो भी प्राइवेट सरकारी होते हैं सब कहीं सेंटर बन जाता है, लेकिन इसके लिए आपको सिस्टम की ज़रूरत पड़ती है। तो सिस्टम ज़रूरी नहीं कि हर एक स्कूल में मौजूद हो या फिर इतने ज़्यादा बड़े स्तर पर आपका एग्जाम करवाया जा सके। तो सिस्टम तो उतने ही है जितने कि एसएससी ने अपने स्लॉट के अनुसार अपनी जगह निकाल के और उन्होंने दे दिया अपना, अपनी वैकेंसी निकाली और अपना पूरा एक वो मतलब टेंडर दे दिया किसको, टीसीएस को। अब टीसीएस बिजी हो गया एसएससी के मतलब कि स्लॉट में कि कितने फॉर्म पढ़ने हैं, क्या करना है, क्या नहीं करना है, हमें कैसे कैसे एग्जाम करवाना है। और जो हमारा CTET है उसने अभी तक अपना नोटिफिकेशन भी नहीं निकाला है। तो यहाँ पर बात यही फंस गई है अब सीबीएसई के सामने कि अगर हम दिसंबर माह में अपना एग्ज़ाम करवाने के लिए नोटिफिकेशन जारी भी करते हैं तो भी एसएससी का एग्ज़ाम होने के कारण हमारा एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा, क्योंकि हमारा एग्ज़ाम कौन करवाएगा, टीसीएस करवाएगा। तो यहाँ पर अब यही दिक्कत सबसे बड़ी आ रही थी और इसीलिए जो है आपका अभी तक फॉर्म देखने को मिला है। अगर बात करें तो आपको पता होगा कि आपका सितंबर माह के अंतिम वीक में आना था जो आपका नोटिफिकेशन है, या फिर अक्टूबर माह में एक या दो तारीख में आना था, लेकिन अभी तक भी नोटिफिकेशन नहीं आया। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि आपका जो सीबीएसई है उसने जो है अभी तीन से चार बातों के ऊपर एक मतलब कि उन लोगों ने अपनी चर्चाएँ की हैं, थोड़ी बहुत जो है जानकारी वो हमें जो प्राप्त हुई हैं तो उनके बारे में आपसे हम बात करने वाले हैं। पहले उन्होंने बात की है क्या एग्ज़ाम जो है फरवरी और मार्च में करवाया जाए, कब करवाया जाए, जो आपका एग्ज़ाम होना है CTET क्या कि इसको आगे निकाल दें फरवरी या फिर मार्च के लिए। सोच रहे हैं क्या एग्ज़ाम को फरवरी और मार्च में करवा सकते हैं या फिर नहीं करवा सकते हैं, क्योंकि दिसंबर माह में एसएससी का एग्ज़ाम चलेगा दिसंबर जनवरी में, उसके बाद में इनके पास जगह खाली हो जाएंगी फरवरी और मार्च के लिए जो ऑनलाइन एग्ज़ाम के सेंटर बनते हैं। तो ये लोग यही सोच रहे हैं आपके जो CTET वाले हैं कि इसमें करवा लें। जो दूसरा पॉइंट आपका ये लोग सोच रहे हैं वो ये बन रहा है कि क्या एग्ज़ाम ऑफलाइन भी करवा लें। अगर ये लोग दिसंबर में एग्ज़ाम करवाने की सोच रहे हैं मान लीजिए, तो ये लोग सोच रहे हैं कि हम लोग अब एग्ज़ाम अपना कैसे करवा लें, ऑफलाइन करवा लें। ऑफलाइन इसलिए करवा लें क्योंकि दिसंबर माह में ऑनलाइन के लिए स्लॉट खाली नहीं है। लेकिन अब दिक्कत यार, एक बार ऑनलाइन एग्ज़ाम हो चुका है, उसके बाद में ऑफलाइन एग्ज़ाम करवाएं, उसके बाद में फिर 2023 का जब एग्ज़ाम होगा तो फिर से हम ऑनलाइन कराएं, उसके बाद फिर से ऑफलाइन कराएं, तो ये क्या हो जाता है, ये मतलब कि काफ़ी दिक्कत वाली बात है। बार बार सारे नियम बनाने, कानून बनाना, एक बार ऑनलाइन के लिए, एक बार ऑफलाइन के लिए, जो इनका मैनेजमेंट होता है वो मतलब कि बिगड़ जाता है ऐसा करने से है। तो ये लोग इसके ऊपर भी डिस्कशन अभी फ़िलहाल कर रहे हैं कि क्या एग्ज़ाम ऑफलाइन करवाएं, या फिर जो आपका तीसरा पॉइंट है वो ये ये लोग सोच रहे हैं, तीसरा पॉइंट एक ये बन रहा है कि क्या एग्ज़ाम ऑनलाइन करवाया जाए, ठीक है, ऑनलाइन करवाया जाए और कब करवाया जाए, दिसंबर में ही करवाया जाए। कब करवाया जाए, दिसंबर में ही करवाया जाए। लेकिन दिसंबर में ही करवाने के बाद में ये लोग सोच रहे हैं कि सिर्फ टीसीएस से ही एग्ज़ाम ना करवाया जाए, इसके साथ साथ में क्या करें, जितने भी ऑनलाइन एजेंसियां हैं, यानी कि एक दो तीन चार जितनी भी एजेंसियां ऐसी हैं जो ऑनलाइन एग्ज़ाम कराती हैं, सभी को एक साथ लेकर के और सभी को टेंडर दें और एक या दो दिन ऐसे निकाले जाएं महीने में, दिसंबर माह में, जब टीसीएस यानी कि एसएससी का एग्ज़ाम नहीं करवा रहा होगा एक या दो दिन महीने के, उसी दिन अपने जितने भी बच्चे होंगे तीस लाख, छत्तीस लाख, पैंतीस लाख, तो उन सबको एक ही दिन में जो है एग्ज़ाम करवा, आपका एग्ज़ाम करवाना है वो पार कर लिया जाए। तो एसएससी ने ये भी मतलब अपने विचार विमर्श उन लोगों ने आपस में किया है कि इन तीन ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन उनको सही लग रहा है। पहला ऑप्शन उन लोगों ने यही सोचा है कि एग्ज़ाम को है फरवरी या फिर मार्च में खींच ले चलते हैं, मतलब आगे करवाएंगे। दूसरा, वो लोग ऑफलाइन के ऊपर भी एक बार मतलब कि सोच रहे हैं कि हो सकता है कि ऑफलाइन भी एग्ज़ाम आपको देखने को मिल जाए। और तीसरा, एग्ज़ाम आपका एक से दो दिन में हो जाए, ना कि दस से पंद्रह दिन। इन तीनों में से किसी एक के ऊपर जब भी सहमत बन जाएगी, उसके अगले दिन या फिर उससे दो चार दिनों के अंदर हो सकता है कि आपका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाए। तो आपको पता ही है कि CTET ने अब की बार से ये भी बोल दिया है कि जितने लोगों ने बीएड के पहले दिन भी अगर आपने एडमिशन ले लिया, यानी कि आपने काउंसलिंग भी करवा ली है, तो भी आप CTET के लिए क्या हो जाएंगे, वैलिड हो जाएंगे, यानी आपका CTET माना जाएगा। पहले यह था कि अगर आपका तीन साल का कोर्स है तो आपका डेढ़ साल या फिर दो साल पूरे होने ज़रूरी थे, यानी अगर चार सेमेस्टर का आपका टीचर का मतलब कोई कोर्स आप कर रहे हैं तो चार में से दो सेमेस्टर होने के बाद ही CTET आपको वैलिड करता था अपने एग्जाम के लिए। लेकिन अब क्या हो गया है, आपने जिस दिन एडमिशन करवा लिया, डीएलएड हो गया, बीटीसी हो गया, बीएड हो गया, इन सभी कोर्सों में उसी दिन से आप CTET के लिए पूरी तरीके से वैलिड हो जाएंगे लाइफ टाइम। अगर आप एग्जाम पास कर लेते हैं तो CTET आपको लाइफ टाइम के लिए वैलिड कर देता है। तो ये जो जानकारी है ये आपको देनी थी कि एग्जाम आपका लेट क्यों हो रहा है, क्योंकि एसएससी ने बीच में आकर के अपने फॉर्म निकाल दिए और जो आपका सीबीएसई है वो अभी तक सोच ही रहा है नोटिफिकेशन कब निकालनी कब नहीं निकालनी है, और जो टीसीएस है वो अपना पूरा ध्यान दे रहा है एसएससी की तरफ। अब आपका एग्जाम है इसी लफड़े में फंस चुका है। अब ये लोग आपस में मीटिंग कर करा के अपना पूरा तय करेंगे, ऑफलाइन एग्जाम कराना है या फिर एक से दो दिन में एग्जाम कराना है या फिर फरवरी मार्च में कराना है। जब इनमें से आपको कोई भी सहमत देखने को मिलेगी तब आपका नोटिफिकेशन निकलवाया जाएगा, और जब तक ये लोग शायद यही करते रहेंगे, आपका एग्जाम जो है दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च इन तीन से चार महीनों में ले जाने की ये लोग सोच रहे होंगे। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों को अगली वीडियो में। जब तक आप लोग तैयारी करते रहिएगा, क्योंकि तैयारी करना बहुत ही ज़रूरी है। कोई भी एग्ज़ाम एक से दो दिन में या दस से पंद्रह दिन में नहीं निकलता है, क्योंकि कंपटीशन का लेवल अब दिन पर दिन कैसा होता जा रहा है, हाई होता जा रहा है। आप लोगों ने पिछली बार देखा होगा जो आपका ऑनलाइन एग्जाम हुआ था उसमें बहुत सारे क्वेश्चन जीके और जीएस से भी पूछे गए थे। एनसीईआरटी को छोड़कर भी कई सारे क्वेश्चन ऐसे बने थे जो कि जीके और जीएस से भी देखने को मिले थे। तो एग्जाम की तैयारी तो अच्छी तरीके से आपको करनी ही करनी, साथ साथ में आप लोग अपने नोट्स भी बनाते रहिएगा। तो चलिए मिलेंगे आप लोगों को अगली वीडियो में। तब तक आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपनी पढ़ाई करते रहिए। धन्यवाद, बाय बाय।